अपने दिमाग को control कैसे करें? हमारा दिमाग कई अलग अलग पार्ट से बना हुआ है एंड उन सभी पार्ट्स की असर हमारे बिहेवियर पे पड़ती है। आप सभी अपने दिमाग के अलग अलग पार्ट्स के कारण पड़ रही बिहेवियर की इफेक्ट को शायद चेंज करना चाहो, पर क्यों? फॉर एग्जाम्पल, आप कई बार पढ़ने का सोचते हो पर आपका mind आपको पढ़ने बैठने से रोकता है और दूसरी ओर दूसरा पार्ट आपको एग्जाम की याद दिलाता है एंड पढ़ने के लिए फोर्स करता है। सो आप जरूर चाहोगे कि आपका बिहेवियर आपके सेकंड पार्ट के हिसाब से चले एंड आप पढ़ने बैठो एंड आपको उसमें इंटरेस्ट भी आए, जिसे आपके सक्सेस के लिए जो काम इंपॉर्टेंट है वो ही आप करो एंड उसके लिए मोटिवेट भी रहो। कैसे हम अपने mind को control करें एंड जो हमारी सक्सेस के लिए सही चीज है उसे मन लगा के इंटरेस्ट के साथ करें। तो friends, welcome to Your Success Mate प्रतीक नी साथे। आज हम बात करने वाले हैं तीन ऐसी ट्रिक्स की जिसे आप अपने mind को इजीली control कर सकोगे एंड आप जो चाहते हो वो अपने आप से करवा सकोगे। सो चलो शुरू करते हैं एंड बात करते हैं उस तीन ट्रिक्स के बारे में। First one is believe in yourself that you can change. Believe करें कि आपके अंदर उतनी कैपेसिटी है कि आप किसी चीज को बदल सकते हो। कई लोगों को आप देखते होंगे जो अपने अंदर बदलाव लाना चाहते हैं पर वो नहीं ला सकते। क्यों? Because वो बस यही मानते हैं कि मैं ये नहीं कर सकता, मैं ये चेंज नहीं ला सकता, मैं अपनी ये आदत नहीं छोड़ सकता एंड इसीलिए वो लोग वो चीज नहीं कर सकते एंड वो आदत नहीं छोड़ सकते। सो, सबसे पहले तो आप अपने आप पे बिलीव करो एंड मान लो कि हाँ मैं कर सकता हूं। आप लेट नाइट तक जागना छोड़ सकते हो, आप एफबी या व्हाट्सएप पे टाइम वेस्ट करना भी बंद कर सकते हो, आप शराब भी छोड़ सकते हो, आप सिगरेट भी छोड़ सकते हो। आपको ये सब मानना पड़ेगा। अगर आप अपने आप पे बिलीव करोगे तभी आप उस काम को करने के लिए मोटिवेट रहोगे, क्योंकि कहते हैं ना, अगर चाह है तो राह है। Second thing is reconnect your brain. अगर आपको आपका mind किसी काम को करने को बार-बार बोल रहा है पर आपको पता है कि वो आपके लिए सही नहीं है, फॉर एग्जाम्पल smoke करना, आपको पता है कि आपको सिगरेट नहीं पीनी चाहिए, फिर भी अगर आपको आपका mind smoke करने के लिए मजबूर कर रहा है तो बस यही सोचिए कि सिगरेट एक जहर है एंड उसका धुआं जिस जिस ऑर्गन से गुजरता है वो बिगड़ता जा रहा है एंड दिन ब दिन उससे आपको प्रॉब्लम हो रही है। एंड अगर हो सके तो ऐसे इंसान से भी मिलो जिनको smoke से कोई प्रॉब्लम हुई हो। सो अगर आप अपने ब्रेन को इस चीज से रिकनेक्ट करोगे तो आपका ब्रेन आपको जो सही है वो करने के लिए ज्यादा मोटिवेट करेगा।
Third thing is logical thinking. अपने लाइफ का एक गोल डिसाइड कर लो एंड उसके हिसाब से अपने स्मॉल स्मॉल गोल डिसाइड कर लो। जब भी आपको किसी काम करने का मन ना हो, फॉर एग्जाम्पल आप स्टूडेंट हैं एंड आपको पढ़ने का मन नहीं है, तो आप अपने नेक्स्ट स्मॉल गोल के बारे में सोचो एंड फाइनली अपने मेन गोल के बारे में सोचो जो कि आपकी ड्रीम लाइफ है। अगर आप बार-बार अपने mind को रीडायरेक्ट करते रहोगे अपनी ड्रीम लाइफ के साथ कि आपको कैसे अपनी लाइफ जीनी है, तो mind में बस यही क्वेश्चन करना कि भाई ये ड्रीम लाइफ मुझे कैसे मिलेगी, और तब आपका mind आपको पढ़ने के लिए रीडायरेक्ट करेगा, क्योंकि आपको पता है कि उसके अलावा आपको ये चीज या फिर ये ड्रीम लाइफ नहीं मिलने वाली। फ्रेंड्स, ये सिर्फ पढ़ाई से रिलेटेड नहीं है। अगर आप डांसर बन के अपनी ड्रीम लाइफ जीना चाहते हो तो आप उस लाइफ के बारे में सोचें जब आप एक बड़े डांसर बन चुके हो एंड पूरी दुनिया आपके डांस की दीवानी है, तो ऐसे टाइम पे आपका mind आपको डांस की प्रैक्टिस करने के लिए प्रेरित करेगा और मोटिवेट करेगा, फिर भले ही आपको डांस की प्रैक्टिस करने का मूड ना हो। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये तीन चीजें अच्छी लगी हो एंड आप इन तीन चीजों का यूज करके अपनी ड्रीम लाइफ तक जल्दी पहुंच जाओ। लाइक करें अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, कमेंट करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ताकि उनको भी इस वीडियो से हेल्प मिल सके। And finally subscribe to Your Success Mate Prateek. Thank you so much.